आपने सारी चीजें मतलब क्या करनी अच्छे से समझनी है और फिर दूसरा क्या करना है अपनी NCIT को read करकर उसको उसके according understand करना है क्योंकि होगा क्या जब NCIT की line directly cut paste करके exam में आएगी तो understanding से बना तो पाओगे लेकिन अगर उस line में हलकी सी fluctuation होई तो वो शायद गलत हो जाए समझने इस बात को इसलिए NCIT जरूर पढ़ो बिटा ना NCIT जरूर पढ़ो और revision एक बहुत जरूरी चीज है जिसे हम कहते हैं कि आपने आज पढ़ा तो अगली क्लास देखने से पहले 5-7 मिनट अपने copy के page जरूर पलट लो यह बहुत important काम होता है तभी आप आगे बढ़ता हो